हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं प्रियंका स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Target Teacher Job में। फ्रेंड्स, आज है 11 मई और 11 मई से जितने भी करंट अफेयर बनते हैं वो सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, इसमें देखिए पहला क्वेश्चन है, द नेतान्याहूज उपन्यास के लिए किसने पुलित्जर पुरस्कार 2022 जीता? तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जोशुआ कोहेन ने जीता है पुलित्जर पुरस्कार 2022। किसके लिए? द नेतन्याहूज। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख लेते हैं फैक्ट क्या है पुलित्जर पुरस्कार 2022 के अन्य विजेता। यहाँ पर देखिए नाटक के क्षेत्र में जेम्स इजामेसो की नाटक फैट मैन को पुरस्कार मिला है और कविता श्रेणी में डायने सीस की कविता फ्रैंक साइनेट्स फ्रैंक साइनेट्स को मिला है और संगीत श्रेणी में रेवेन चाकोन वायसलेस मास के लिए मिला है। क्रिटिसिज्म श्रेणी में सलामिसा टिलेट द न्यूयॉर्क टाइम्स को मिला। और यहाँ पर देखिए फीचर फोटोग्राफी श्रेणी अदनान अबीदी और सना इरशाद मट्टू। और यहाँ पर देखिए अमित दवे और दानिश सिद्दीकी कोरोना काल में फोटोग्राफी के लिए मिला। और सार्वजनिक सेवा श्रेणी में वाशिंगटन पोस्ट 2021 में कैपिटल हिल पर हमले की रिपोर्टिंग के लिए मिला है। और फीचर लेखन श्रेणी में जेनिफर सीनियर को मिला है। कमेंट्री श्रेणी में मेलिंडा हेनेन हेनेबर्गर कमेंट्री श्रेणी में मेलिंडा हेनेबर्गर को मिला है। तो ये प्रमुख नाम हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए पुलित्जर पुरस्कार की शुरुआत हुई थी 1917 में। और यहाँ पे देखिए इसको प्रेजेंटेड बाय, तो यहाँ पे कोलंबिया यूनिवर्सिटी के द्वारा ये प्रेजेंट किया जाता है। और इनामी राशि है पंद्रह हज़ार यूएसडी। तो फ्रेंड्स, अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू। दस मई 2022 को पंडित शिव कुमार शर्मा चौरासी साल की उम्र में निधन हो गया। वह एक मशहूर थे, तो वो एक मशहूर संतूर वादक थे। कौन? पंडित शिव कुमार शर्मा, जो कि चौरासी साल के थे, उनका निधन हो गया है। पंडित शिव कुमार शर्मा का जन्म 13 जनवरी 1938 को जम्मू कश्मीर में हुआ था। और यहाँ पे देखिए उन्होंने साल उन्नीस सौ इक्यानवे में पद्मश्री और 2001 में पद्म विभूषण से नवाजा गया था उनको, यानी कि उनको पद्मश्री और पद्म विभूषण दोनों ही पुरस्कार मिल चुके हैं। अब हम देखेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री, किस कंपनी ने भारत का पहला क्षेत्रीय रैपिड ट्रांजिट सिस्टम डिजाइन किया? तो यहाँ पे एल स्टॉम एल स्टॉम ने भारत का पहला क्षेत्रीय रैपिड टूर ट्रांजिट सिस्टम डिजाइन किया है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, किस देश ने समाचार प्रकाशकों पर बड़ी टेक कंपनियों के अधिकार पर अंकुश लगाने के लिए डिजिटल मार्केट यूनिट की स्थापना की है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पर यूके ने, यूके देश के समाचार प्रकाशकों पर बड़ी टेक कंपनियों के अधिकार पर अंकुश लगाने के लिए डिजिटल मार्केट यूनिट की स्थापना की गई है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और उत्तरी आयरलैंड देशों के संयुक्त समूह को यूनाइटेड किंगडम कहा जाता है। ब्रिटेन की प्रमुख नदियाँ टेम्स, टाइन, मर्सी और सेवर्न हैं। और यहाँ पर देखिए यूके की राजधानी लंदन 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 जो है वो टेम्स नदी के किनारे स्थित है। तो यहाँ पे यूके से संबंधित हम लोग इन्फॉर्मेशन देख रहे हैं। और यूके के प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन। दोस्तों देखिए यहाँ पे आप ये भी ध्यान रखिएगा कि जो यूके है वो इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और उत्तरी आयरलैंड देशों के संयुक्त समूह को कहा जाता है। यूके की मुद्रा पाउंड स्टार्लिन और पाउंड मुद्रा वाले अन्य देश हैं मिस्र, लेबनान, सूडान, सीरिया और साउथ सूडान। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का शुभांकर क्या है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर धाकड़, धाकड़ शुभांकर है चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, प्रत्येक वर्ष विश्व थैलेसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स आठ मई को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देख लीजिए इसकी थीम पहले, तो विश्व थैलेसीमिया दिवस की जो थीम है वो है be aware share care working with the global community as one to improve thalassemia knowledge. अब हम देखेंगे मई माह में महत्वपूर्ण दिवस। दोस्तों यहाँ पर देखिए एक मई को गुजरात और महाराष्ट्र स्थापना दिवस, फिर एक मई को अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस, दो मई को अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान दिवस, तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, चार मई को अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस और पाँच मई को विश्व हाथ स्वच्छता दिवस, जिसकी थीम है united for safety clean your hands, unite for safety clean your hands है। और सिक्स यहाँ पर देखिए अंतर्राष्ट्रीय आहार निषेध दिवस, सेवन मई को है विश्व एथलेटिक्स दिवस और आठ मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस, जिसकी थीम है be human kind. Question number seven देखिए, सबसे अधिक छब्बीस बार माउंट एवरेस्ट फतह करने, फतह करके निम्न में से किसने नया रिकॉर्ड बनाया? तो दोस्तों देखिए कामी रीता शेरपा, ये इनका पिछले साल भी रिकॉर्ड था, पच्चीसवां पिछली बार था, इस बार इनका छब्बीसवां रिकॉर्ड हो गया। कामी रीता शेरपा ये छब्बीस बार माउंट एवरेस्ट की फतह कर चुके हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, सबसे अधिक बार 26 बार माउंट एवरेस्ट फतह करने वाले, ये हमारा हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे इम्पॉर्टेंट फैक्ट क्या है कामी रीता शेरपा और माउंट एवरेस्ट। देखिए माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट एट छः मीटर और यहाँ पर देखिए twenty nine zero thirty one point six nine foot है और माउंट एवरेस्ट को पृथ्वी का तीसरा ध्रुव कहा जाता है। माउंट एवरेस्ट नेपाल में सागरमाथा के नाम से और तिब्बत में कोमो लंगमा के नाम से भी जाना जाता है माउंट एवरेस्ट को। और एडमंड हिलेरी और तेन, तेनजिंग नोर्गे उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचने वाले पहले व्यक्ति थे। जुंको तबई जापान 1975 में एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचने वाली विश्व की पहली महिला बनी। और यहाँ पर देखिए बछेंद्री पाल उन्नीस सौ चौरासी में एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचने वाली भारत की भारतीय महिला, पहली भारतीय महिला बनी। और फू दोरजी 1984 में बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचने वाले विश्व के पहले व्यक्ति बने। और सबसे कम उम्र तेरह वर्ष में एवरेस्ट की शिखर पर पहुँचने वाली विश्व की पहली महिला मालवेथ पूर्णा आंध्र प्रदेश की, जो कि भारत में है, ये हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, यहाँ पे देखिए दिया है कि फू दोरजी बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचने वाले विश्व के पहले व्यक्ति बने। दोस्तों जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाती है, ऑक्सीजन का जो लेवल है वो घटता जाता है। तो ये बहुत बड़ी बात है कि बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट फतेह करना। और यहाँ पर देखिए टॉम वाइटेकर यूके 1998 में एवरेस्ट के शिखर पर पहुँचने वाले पहले विकलांग व्यक्ति बने। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट, भारत के दूरसंचार विभाग ने सभी दूरसंचार कंपनियों के लिए एनओसीसी शुल्क समाप्त कर दिया है। एनओसीसी का विस्तृत रूप क्या है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए network operation and control centre. Question number nine देखिए, हाल ही में भारत में किस स्थान पर की गई खुदाई में लगभग पाँच हजार साल पुराने हड़प्पा कालीन सोने दो मुहर सील एक सीलिंग पाई गई? तो फ्रेंड्स यहाँ पर राखी गढ़ी में खुदाई के दौरान ये सारी चीज़ें पाई गई हैं जो कि हड़प्पा कालीन है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, पुरुष एकल वर्ग में मैड्रिड ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2022 का खिताब किसने जीता है? तो यहाँ पे देखिए कार्लोस अल्कराज, कार्लोस अल्कराज ने जीता है। अब हम देखेंगे मैड्रिड ओपन 2022 के अन्य विजेता कौन-कौन रहे हैं।
यहाँ पे देखिए महिला एकल वर्ग ओस जेवियोर ट्यूनीसिया, उन्होंने फाइनल में अमेरिका की जेसिका पुगला को हराया। और पुगल और यहाँ पर देखिए पुरुष युगल वेस्ले कूलहाफ नीदरलैंड और नील स्कूप स्कूप अस्की यूके की हैं। और महिला युगल वर्ग गैब्रिएला डाब्रोवस्की जो कनाडा और ग्यूलियाना अल्मोसा मैक्सिको की। अब फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखेंगे क्विक रिवीजन दस मई के जो हम लोग पढ़ चुके हैं, दस मई का क्विक रिवीजन देखेंगे। और उसके बाद मैं लास्ट में आपसे दो क्वेश्चन भी पूछूँगी, उसका आंसर कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन कल का विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया गया, तो इसकी थीम क्या रखी गई? तो विश्व रेड क्रॉस दिवस आठ मई को मनाया गया, इसकी थीम है बी ह्यूमन काइंड। श्रीलंका के वो प्रधानमंत्री जिन्होंने हाल ही में इस्तीफा दे दिया था, महिंदा राजपक्षे। और हाल ही में किस राज्य में टोमेटो फीवर का मामला देखा गया है? तो फ्रेंड्स वो है केरल। टोमेटो फीवर का मामला देखा गया केरल में। संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रत्येक वर्ष किस दिन द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अपनी जान गंवाने वालों के लिए स्मरण और सामंजस्य के समय के रूप में मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे आठ और नौ मई को। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, केंद्र सरकार द्वारा जारी नागरिक पंजीकरण प्रणाली सी आर एस रिपोर्ट 2020 के अनुसार 2019 की तुलना में 2020 में बच्चों के जन्म में कितने प्रतिशत की कमी आई है? तो 2.40 परसेंट की कमी आई है। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और राइट डाउन करते चलिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, किस राज्य की सरकार ने राज्य के सभी अट्ठावन हजार से अधिक ग्राम पंचायतों के परिसर में लोगों के लिए मुफ्त वाईफाई की सुविधा देने की घोषणा की है? तो उत्तर प्रदेश। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, जैन अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संगठन जे I T O द्वारा हाल ही में किस स्थान पर जीतो कनेक्ट 2022 का आयोजन किया गया? तो फ्रेंड्स ये है पुणे में। किस संगठन ने क्वेश्चन नंबर एट सात मई 2022 को बासठवां स्थापना दिवस मनाया? तो सीमा सड़क संगठन B R O, border road organisation. Question number nine देखिए, चेंगदू में होने वाले वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम 2021 को स्थापित कर दिया गया, वर्ल्ड 2021 को स्थगित कर दिया गया। अब इसका आयोजन किस वर्ष किया जाएगा? तो 2023 में किया जाएगा। और यहाँ पर देखिए टीवीएस मोटर के नए प्रबंध निदेशक एमडी कौन बने हैं? तो सुदर्शन वेणु।
अब पिछले क्विज का उत्तर देख लीजिए। हाल ही में किस राज्य के दीमा हसाओ जिले में महापाषाण काल के पत्थर के घड़े मिले हैं? तो ये फ्रेंड्स हो जाएगा असम। यहाँ पे देखिए इस तरह से भी देगा, megalithic stone jar, stone jar देगा या फिर पत्थर के घड़े, तो दोनों में कुछ भी रहे तो आप असम ही लगाइएगा। क्वेश्चन नंबर टू देखिए क्या था कि 2026 में तेईसवें राष्ट्रमंडल खेलों कॉमनवेल्थ गेम्स की मेजबानी किससे सौंपी गई है? तो ऑस्ट्रेलिया को सौंपी गई है। अब हम देखेंगे आज का क्विज क्या है। हाल ही में प्रकाशित पुस्तक not just a night watchman my innings with BCCI के लेखक कौन है? यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो आज का क्विज हम देखेंगे। हाल ही में प्रकाशित पुस्तक not just a night watchman my inning with BCCI के लेखक कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू, सौरभ गांगुली, जैसा विनोद राय। इन चार ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, अलेक्जेंडर वुसिच किस देश के नए राष्ट्रपति बने? फ्रांस, क्रोएशिया, स्लोवाकिया और सर्बिया। तो इन चारों ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बस यहीं तक की है। वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिएगा। अपनी पढ़ाई इसी तरह से जारी रखिए, मेहनत खूब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye, love you all, जय हिंद।